Hello friends, welcome back to RealQuickAnalysis channel. चलिए जल्दी से बात करते हैं अब हम अपने आज के रोचक RealQuickAnalysis की।
आज जब एक आदमी ने इतिहास में अमर होने की चाह में दुनिया भर के लाखों लोगों को कोरोना का निशाना बना दिया, तब धीरे-धीरे ही सही दुनिया को यह समझ आ रहा है कि पिछले 40 सालों में चीन का तुष्टिकरण करने की नीति के परिणाम को आज विश्व ने कोरोना संकट के रूप में भुगतना पड़ रहा है। लेकिन आप सभी तो हमेशा से इस तुष्टिकरण की नीति के खिलाफ थे। तिब्बत हो या ताइवान हो, जब चीन दूसरों के हितों की परवाह नहीं करता है तो भला दूसरे अंधे होकर क्यों चीन के स्वार्थ साधने में लगे रहें। हाल में जी सेवन समिट हो अथवा डब्ल्यू एच ओ में ऑब्जर्वर के रूप में मेंबरशिप हो, लोकतांत्रिक विश्व ताइवान के साथ मजबूती के साथ खड़ा होता हुआ सा दिख रहा है। लेकिन जिस दर्जे का समर्थन तिब्बत को मिलना चाहिए था वह अभी तक संभव नहीं हो पाया है। आमतौर पर हम सुनते हैं कि अमेरिका ने तिब्बत में रहने वाले लोगों के मानव अधिकारों की रक्षा के लिए यह कानून बनाया, वह कानून बनाया। उदाहरण के लिए पिछले साल दिसंबर में ही अमेरिकी संसद ने Tibet policy and support act पारित किया था। लेकिन अब अमेरिका की देखा-देखी जापान के भी हौसले बुलंद होने लगे हैं और यही देखने को मिला जब 27 अप्रैल को जापानी संसद के दोनों सदनों के सदस्यों से मिलकर बने all party Japanese support group for Tibet ने तिब्बत के संघर्ष का समर्थन किया। तिब्बत के लिए इस पार्लियामेंट्री सपोर्ट ग्रुप के गठन की बात तो काफी लंबे समय से चल रही थी, लेकिन जापानी प्रधानमंत्री शिंजो अबे के प्रयासों से इसने वर्ष 2016 में आकार ले लिया। वैसे भी तिब्बत और जापान का बौद्ध धर्म का नाता है, इसलिए देर से ही सही, लेकिन जापान ने यह दुरुस्त कदम उठाया और आज यह दुनिया का सबसे बड़ा ऐसा पार्लियामेंट्री सपोर्ट ग्रुप बन गया है जो कि जापान के ऑफिशियल डेवलपमेंट असिस्टेंस प्रोग्राम के तहत तिब्बत के लोगों के हितों की रक्षा के लिए आर्थिक सहायता मुहैया करवाता है। वैसे भी बातों का असर तभी होता है जब उनके पीछे बजट की ताकत होती है। दोस्तों, ऐसे ही टॉपिक्स जिनकी गूंज सीधे बीजिंग तक सुनाई देती है लेकिन उन्हें हमारी मीडिया नजरअंदाज कर देती है, उन पर हम लगातार वीडियोस बनाते रहेंगे और उन्हें देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वैसे भी भारत में बैठी हुई तिब्बत की निष्कासित सरकार को अमेरिका और जापान से जितना समर्थन मिले उतना अच्छा है। इसलिए जापान ने गुपचुप अंदाज को छोड़कर खुले में आकर तिब्बत की असली सरकार के हौसले बुलंद कर दिए हैं और हम सभी इसका स्वागत करते हैं।
दोस्तों, अभी तो ऐसा लगता है कि चीन ने इस पूरे घटनाक्रम को जानकर भी अनजान कर दिया है। वैसे भी उसने दुनिया के खिलाफ इतने मोर्चे खोल रखे हैं कि उसे खुद समझ में नहीं आता होगा कि कब किस मोर्चे पर मुंह खोलना है। लेकिन जबकि चीन का पूरा फोकस ताइवान को कब्जाने पर लगा हुआ है, तब ताइवान को डिफेंड करने के साथ-साथ लोकतांत्रिक विश्व, जिसमें जापान और अमेरिका शामिल हैं, अगर वह तिब्बत की बात भी उठाते रहते हैं तो सोने पे सुहागा हो जाएगा। और इस पूरे डेवलपमेंट के दौरान तिब्बत में चीन के द्वारा चलाए जा रहे दमन चक्र के खिलाफ भारत सरकार भी आधिकारिक रूप से कुछ बोलेगी। इसी एक अपेक्षा में हम यह वीडियो समाप्त करते हैं।
सो, ये था हमारा आज का एनालिसिस। हमेशा की तरह अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। साथ ही चैनल से जुड़े रहने के लिए और ऐसे ही एनालिसिस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। अब आप हमारे चैनल की मेंबरशिप भी ले सकते हैं। Thanks for watching this video friends.